हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Doon Tastes में। आज की रेसिपी होने वाली है paneer tikka masala, जो कि हमने बहुत ही सिंपल मसालों से घर पर इसको बनाकर रेडी किया है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने एक बाउल में ना एकदम गाढ़ा गाढ़ा दही इसमें डालना है, एकदम गाढ़ा दही होना चाहिए। अब इसमें थोड़ा सा हमने ये भुना हुआ बेसन डाला है, तो आपको कच्चा बेसन नहीं डालना है, भुना बेसन ही आपको इसमें डालना है। अब एक चम्मच भर के मैंने इसमें अजवाइन डाली है और थोड़ी सी मैंने ना कसूरी मेथी ड्राई रोस्ट कर ली थी, तो भून के आप इसमें कसूरी मेथी ऐड कीजिएगा। और एक चम्मच भरकर मैंने इसमें काली मिर्च पाउडर ऐड किया है। अब थोड़ा सा इसमें आपको ना चाट मसाला भी इसमें चाट मसाला पाउडर ऐड कीजिएगा। अब इसमें एक से दो चम्मच लहसुन का पेस्ट और एक चम्मच अदरक का पेस्ट मैंने ऐड किया है। और अब इसके बाद में टेस्ट के हिसाब से इसमें थोड़ा सा नमक ऐड किया है और उसके बाद थोड़ी सी इसमें हमने हल्दी पाउडर ऐड की है। और उसके बाद में लास्ट में हम इसमें ना थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे। और फिर सबसे लास्ट में हम इसमें सरसों का तेल डालेंगे। तो इसमें ना आप ज़रूर सरसों का तेल डालिएगा, इससे बहुत ही अच्छा आपका paneer tikka masala बनकर रेडी होगा। अब इसको अच्छी तरीके से हमें सारे मसाले को फेंट लेना है, तो खूब अच्छी तरीके से फेंट लीजिएगा कि जिसमें लम्स ना रहने पाए बेसन के। अब जब वो अच्छे से फिट जाएगा तो फिर ये चॉप की हुई इसमें प्याज बड़े बड़े टुकड़ों में आपको काटनी है। ऐसे ही शिमला मिर्च के बीजा हटा के आपको बड़े बड़े साइज़ में शिमला मिर्च काट देने हैं और पनीर के भी टुकड़े आपको ना बड़े साइज़ में काटने हैं। और अगर कलर वाली आपके पास शिमला मिर्च हो तो उनको भी आप इसमें डाल दीजिएगा। और अब इसमें मैंने टमाटर के भी बीज निकाल कर इनको भी बड़े साइज़ में चॉप कर लिया था। तो इन सारी सब्जियों को आपको बड़े साइज़ में ही काटना है। अब काटने के बाद फिर इसको हम अच्छी तरीके से इनको सबको इस मसाले में मिला लेंगे। तो जितना भी हमारा पनीर और ये सब्ज़ी थी इसको अच्छी तरीके से मसाले में मिला के अब फिर हमको इसको रखना है। तो जब अच्छे से ये मिक्स हो जाए सारे मसाले में ये पनीर हमारा, तो फिर उसके बाद इसको कम से कम आधे घंटे के लिए रख देते हैं। अब आधे घंटे के बाद में हम ये पनीर निकालते हैं फिर से और एक बाउल में इसको हम रख डालेंगे और इसको गैस ऑन कर देंगे। तो तीन से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में आपको ये पनीर को कुक करना है। तो ज़्यादा देर कुक नहीं करना है, तो मुश्किल से तीन चार मिनट आप मीडियम फ्लेम में कुक कीजिएगा। तो जब आप कुक करेंगे तो अब हम इसको थोड़ा सा ढक के रख देते हैं तीन से चार मिनट के लिए। अब इसको मीडियम फ्लेम में कुक होने दीजिएगा। तो अब ये देखिए पनीर ने ऑयल भी थोड़ा सा रिलीज़ कर दिया है। तो अब इसको ना हम ज़्यादा नहीं कुक करेंगे, बस तीन से चार मिनट कुक करके और उसके बाद में फिर हमें इसको एक प्लेट में ना ट्रांसफ़र कर लेना है। तो आप एक प्लेट में ये निकाल लीजिएगा और जब हम सारा पनीर इसमें से निकाल लेंगे तब फिर दोबारा हम बाउल में सरसों का ऑयल डालेंगे। तो फिर सरसों का तेल डालने के बाद में डालने के बाद में फिर मैंने इसमें एक चम्मच सफ़ेद ज़ीरा ऐड किया है। तो साबुत सफ़ेद ज़ीरा ऐड करना है आपको।
और फिर उसके बाद में एकदम बारीक कटी हुई प्याज इसमें आपको ऐड कर देना है। तो उसको अच्छी तरीके से अब हमें प्याज को फ्राई करना है। तो प्याज ना अच्छी तरीके से हमें जब तक इतना फ्राई करना है, हमें 50 परसेंट फ्राई कर लेना है। तो जब प्याज ना हमारी 50 परसेंट फ्राई हो जाएगी, तब इसमें हम ना एक से दो चम्मच भरकर लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे और फिर इस पेस्ट को भी हम इसी प्याज में फ्राई करेंगे। तो इससे हमारी प्याज भी अच्छे से फ्राई हो जाएगी और जो ये लहसुन की स्मेल है वो भी ख़त्म हो जाएगी। तो खूब अच्छे से फ्राई कर लीजिएगा। अब इसके बाद में हम इसमें थोड़ी सी हल्दी पाउडर डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे, एकदम थोड़ी सी डालनी है। और फिर एक चम्मच भरकर इसमें भुना हुआ ज़ीरा पाउडर इसमें ऐड कर दीजिएगा। तो इसमें ज़्यादा अब हमें ना मसाला नहीं बनाना है, हल्का सा मसाला बनाना है, क्योंकि अगर ज़्यादा मसाला बनाएँगे तो हमारी ना सब्ज़ी पनीर की वो ख़राब हो जाएगी। अब इसमें मैंने ना सिर्फ एक टमाटर पीस के इसमें ऐड कर दिया है। तो बस एक टमाटर इसमें हम इसको ऐड पकाएँगे। अब इसके बाद में अब इसमें फिर से हम थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे और थोड़ा सा इसमें नमक ऐड करेंगे, क्योंकि पहले भी हमने पनीर में नमक ऐड किया था। अब ये बस इतना ही मसाला हमें इसमें ऐड करना है इस मसाले में। तो अब इसी मसाले को हमें खूब अच्छी तरीके से फ्राई करना है। तो अब इसको हम अच्छे से कुक होने के लिए रख देते हैं तीन से चार मिनट। अब देखिए इस मसाले ने अच्छे से ऑयल रिलीज़ कर दिया है। जब तक कि तेल अच्छे से रिलीज़ ना हो जाए, इस मसाले को आप अच्छे से भूनते रहिएगा। जितने अच्छे से आप भूनेंगे उतनी अच्छा हमारा ये paneer tikka masala बनेगा। अब इसमें जब ये अच्छे से भुन जाएगा तो फिर हम ये पनीर पूरा इसमें इसमें हम ऐड कर देंगे। अब ऐड करके हल्के हाथों से आपको इसको चलाना है, ज़्यादा कस कस के नहीं चलाइएगा वरना पनीर आपका टूट जाएगा। तो हल्के हाथों से आपको इस मसाले में अच्छे से ऐड कर मतलब मिक्स कर लेना है। अब मिक्स करने के बाद में थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा पानी हम इसमें ऐड करेंगे, जिससे कि हमारी एकदम गाढ़ी गाढ़ी ये paneer tikka masala बने। आप चाहें तो एकदम ड्राई भी बना सकती हैं, सूखा भी बना सकती हैं। अब इसमें मैंने ना थोड़ा सा चॉप करके हरी मिर्ची इसमें लंबी लंबी चॉप करके मैंने काटी थी तो उसको ऐड कर दिया है। अब हरी मिर्ची इसमें ऐड करने के बाद में अब इसे हम थोड़ा सा ना कुक करेंगे कि जिससे हमारा ये पानी थोड़ा अच्छे से पक जाए। तो दो से तीन मिनट के लिए मैंने कुक होने के लिए रख दिया था। तो ये देखिए अब ये हमारी ये paneer tikka masala रेडी है। तो अब इसमें हमने ना थोड़ा सा पिसा हुआ गरम मसाला ऐड किया है, तो इससे बहुत अच्छी खुशबू आएगी। अब गरम मसाला के बाद में थोड़ी सी वही भुनी हुई कसूरी मेथी आप इसमें ऐड कर दीजिएगा। और कसूरी मेथी के बाद में थोड़ा सा चॉप किया हुआ धनिया धनिया पत्ती ऐड कीजिएगा। और फिर थोड़ा सा स्मोकी फ्लेवर देने के लिए इसमें कोयला का वो दीजिएगा धुआं। तो इससे ना हमारा ये paneer tikka masala बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो अब ये स्मोकी फ्लेवर वाला हमारा paneer tikka masala बनकर रेडी है। तो जो कि ये हमारे ढाबे से भी बहुत ही अच्छा टेस्टी paneer tikka masala बनेगा, क्योंकि हमने इसमें थोड़ा सा स्मोकी फ्लेवर भी दिया है। तो इसको आप चाहे ना रोटी से, पराठे से, नान से, किसी से भी आप इसको खा सकते हैं। तो एक बार ये रेसिपी ज़रूर घर पे ट्राई कीजिएगा। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा।